नमस्कार आप देख रहे हैं डिजियाना नियूज मेंदी पक्रजा का आपका स्वागत करता हूँ आए नज़र डालते हैं आज दिनवर की प्रमुख खबरों की तरह युवा मोर्चा के कारकरताओं ने आज पुलिस सदिक्षक कारेले में पहुंच कर SDOP रादोगर अनुराग पांडे के खिलाब ग्यापन दिया वहीं युवा मोर्चा के कारेकरताओं की मांग है कि जल्द से जल्द SDOP अनुराग पांडे को निलंबित किया जाए एवं उन पर जांच की जाए बता दें कि आरोन के मंदल अज्यक्ष पर हरिजन एक्ट में मामला दर्ज किये जाने से नाराज कारकरताओं ने आज पुलिस सदिक्षक कारेले पहुंच कर SDOP अनुराग पांडे के खिलाब नारेवाजी की एवं ग्यापन सौपा कारेकरताओं का आरोप है कि SDOP अनुराग पांडे ने जुट पोल कर आरोन के मंदल अज्यक्ष उमा पड़वा को थाने बुलाया कि पुलिस सदिक्षक निमे सग्रवाल थाने आये हुए हैं और उनसे बात करना चाहते हैं कारकरताओं ने ये भी आरोप लगाया कि बिना याज की ये मंदल अज्यक्ष पर हरिजन एक्ट भी कायम किया गया ये वह मोचा के कारकरताओं ने हच्जज़ोपी अनुराक पांडे पर और भी कई गंबीर आरुप लगाए और कहा कि उनकी कारेप्रणाली शंका के घेरे में रहती है वहीं पैसो के लेंदेन को लेकर भी इन पर कई गंबीर आरुप लगाए गए हैं आपको ये भी बता दें कि कुछ दुनपूर रादोगाड विदायक जेवरदन सीने भी हज़ोपी रादोगाड की कारेप्रणाली को लेकर कई सवाल उटाए थे वहीं एक आंदोलंग के दोरान उन्होंने हज़ोपी अनुराग पांडे से उनके दलाल को लेकर आने की बात भी कही थी अब देखना ये होगा कि हमेशा से किसी ना किसी विवाद में घिरे रहने वाले अईजोपी अनुराक पांडे पर पुलिस अदिक्षक क्या करवाही करते हैं आप इसको प्रतीवेदन में लेगे तो इसको लगा कि एस्पी साथ आरो ना आजा है मेरे फून पर एक दो एक्टियोपी साथ ये बोला कि पड़वा को बुला चिलाओ ये बोलके कि एसपी साथ जो एसाई है ये एंडियादा हो रास्ते मारे बिश्वादिन के टार रहे हैं अगर आप ले रखते हैं तो लें पूरी आपको बताते हैं और आपको पूर्वाद मुझ पर ये अक्ता मामला दर जुगा है महुदा है निवेदा नहीं कि प्रारती हुमा संकर पड़वा को तुर करो इलाल पड़वा हो उम्र नवासी सिफकालों यारों नवास करता हूं यह की प्रारती जानती भारती जनता है वह मूर्शा का उपाध्यक्ष है जिले का उपाध्यक्ष है तक्री कार करता है यहां की सत्रा तारीख 12-2017 की साम लगबग साले आठ बजे होंगे सिफकालों नहीं अपने को अनुराग पांडे ने मेरे खलाब एकरियन एक्ट का मुक सब्सक्राइब साथ थाने पर बैठें और उस मुझे ले गया कर लोकाप में बंद किया गया और मुझे न्यालय में प्रेस कर दिया गया 50-1000 रुपे लेकर हर्यादियों से जिससे मेरा जगलाई नहीं है जिसको में जानता तक नहीं है पर CCTV यह जो था भी नहीं उस मौके प जाट के गुणाशे लोग से उमा पटवा आरोन भानाने वासी है उन पर इक प्रकंपंजीवर दिया है उस समन्द में उनकी शिकायद है कि इसमें एज़ी उस प्रिजिवर दिया यह उनका खेना है तो वो जांच होगी उसकी बिरिवत है और जो जो उने उसमें तर्षे उ गुजरात से सपत ग्रेंड समालों के बाद गुना पहुंचे मुक्यमंत्री शिवराज सिंग हवाई अड़े पर करीब 10 मिने टुप कर पिप्राई के लिए रवाना हो गए उनके साथ जयवान सिंग पगया भी आये हेली पेट पर कारकरताओं से मिलने के बाद उन्होंने पत्रकारों से संक्षिप्त बाद भी की हाला कि वो इतनी जल्दी में थे कि सिर्फ दो सवालों के जवाब ही दे पाए जो उन्होंने बोलना था वो बोला और चले गए उन्होंने बताया कि वो गुजरात से लोट रहे हैं और उनको अन्य तीन कारेकरमों में भी भाग लेन जिसके चलते वो कारेकरम से जल्दी आ गए भही अशोगनगर से जोड़े अपवादों को लेकर पूछा गया कि वो अशोगनगर क्यों नहीं जाते जिस पर उन्होंने कहा कि शिवराज जल्द ही अशोगनगर जाएंगे आज अबी मैं गुजरात से आया हूँ लगातार च्छटवी बार गुजरात में भारती जनका पारिटी की सरकार बनी है और एक अधवुद्रिस्ट के 18 मुख मंत्री भारती जनका पारिटी के आज गुजरात में सपत ग्रहंट समारोह में उपस्थि थे प्रधान मंत्री स्रीमान नरेंदर मोदी जी के पती जो आस्था है और विश्वास है उसके कारण भारती जनका पार्टी आज लगभग पूरे देस में च्छाई हुई है अगर कॉंगरेस देख है तो मोटे तो पर दो ईराजे बड़े रह गए हैं एक पंजाब और एक करनाटक करनाटक में में परसों था परिवरतन यात्रा में बहाँ करनाटक में भी अपरेल में चुना होने वाले हैं बहाँ भारती जनका पार्टी सरकार बनाएगी सब का के मूल मंत्र के साथ पालटी लगातार आगे बढ़ रही है सुसासन दे रही है आज मैंने विजय रूपानी जी को और नितिन भाई पटेल को जो मुख्मंत्री और उप मुख्मंत्री है महां बढ़ाई दी और अब यहां से आगे मैं महां गया मुख्मंत्री जी उप मुख् अगर मैं देर हो गई तो उना कवर में नहीं पहुंच पाऊंगा। कि उसकाइब हो घचा हैूं है तो मेरे राष्ट्री अधद दक्ष चाही एक कम करको हो मेरे बिन अपने अलप प्रवास पर गुनाय जैवान सिंग पवया इस दोरान पत्रकारों को सम्विज़ करते हुए सवालों के जवाब में तीके तीर सिंधिया की खिलाब भी चलाए तंज कस्ते हुए बोले कि सिंधिया नोटंगी करके जनता के सामने आता है यह कोई बात नहीं होती वहीं सिंधिया के माला ना पहनने की बात पर बोले कि गरीब आजमी पांच रुपे की माला तो ला सकता है पर पच्चिस रुपे की सूथ की माला कहां से लाए यह तो आज तरफित अपना नहीं मेला। यह तो अपने घर के कारेकर हों कोई करें नहीं करें। की बुर्ख शिंदी और माला भी नहीं पेनना एक ब्रोध इस तरीके से चलता है। गुरूदा सुरूदा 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 मनसौर की गटना है। इक ऐसा है कोई दो-तीन महिना के लिए नए-णए नौकर किया और फाक्ति करके जनुता तक बहुत कोई जीत रहता है। इस संभव नहीं, कि कमाशे हैं। अब गाओं में 10 रुट्या की माला मिल जाती है, छोटे कस्वे में खूल लिया माले करता है। तो अब पिच्छी रुट्या की सूट की माला कहां से जरिवाद में खरीव के लाएगा। अब तोलिया डलवाएगे, कमबर डलवाएगे। अब खादे बंधार के दुकार नहीं है, तो कहां से भाला लाएं आपनुर? और गांधी के रास्टे पर चलने की बात हो रहे हैं। भही एक सवाल के जवाब में बोले, कि यहां कांग्रेस घरों में सो रही है, साथ ही बोले, कि बीज़ेपी ब Security के लिए तयार है। कांग्रेसियों को सर्मानी चाहिए कि वह विकास का विरोध करते हैं वह यह यहां भी नहीं रुके आगे बोले कि कोई कांटे की टककर नहीं है बलकि कांग्रेस का सफाया होने वाला है साथी बोले कि कांग्रेस की सवाव में बाहर से लोगों को बुलाया जाता है 200 रुपे में किराय पर मजदूरों को लाया जाता है जबकि BJP के कारेकरमों में लोग खुद आते हैं हम तो विकास पर बहस करने के लिए तयार है ना जिन शित्रों में हमारा सालसद नहीं है जिन शित्रों में हमारा विधायत नहीं है ऐसे शित्रों के साथ भी मेरी सरकार के कभी शोतेला ब्यवार नहीं किया है जो highway हैं जो district road हैं जो सच्चाई योजराय हैं Congress अपने जमाने के आकड़े लेकर बैठ जया है और हमारी सरकार के जमाने के आकड़े लेकर बैठ जया है अब जनता का कुछ भला हो रहा है तो शरम आनी चाहिए Congressi को अशोक नगर अकेले जिले में एक बच्ष के अंदर पीसरा कॉलेज मेरी सथकार में दे दिया पीसागर में पहले भूल चुके पिपरई में नया कॉलेज दे दिया सहराई में नया कॉलेज दे दिया सारवरा में कॉलेज के प्रिक्रियाद शुरू करती कौन कहता है कि कारजी आगे इसमें यह मेडिया लेख सकता है यहां का मेडिया इस तरह लेखता रहा है और आगे जब भी कोई चुनाव होता है तो किसी पार्टी के लिए रिडी चेटी का फ्रोटी का जोर लगाना उसका धर्म होता है क्या मंत्री कारिकर्टा नहीं होते हैं क्या जिस पार्टी में जिस पार्टी की सरकार नहीं है उसमें सिंधिया के साथ में मंत्री आएंगे कहां से अगर मेरी सरकार है तो कारिकर्ता मंत्री भी है अब आप कहरें कि सिंदिया आके लिए गूंग रही तो मिनिस्टर नहां से आएगे सिंदिया मिनिस्टर पैदा करने के लिए दूर्टा कोई काटे की टकर नहीं है जनता के रुजान से बहुत साफ दिख रहा है कि इस पर सफाया होने वाला है उप्चुरा में अपरी की सभा की तो मुझे जानकरी है मैं भी उसी इलाके में दौरी पर था और मुझे तो भिंड की मुरैना की गौालियर की सागर की गारियों में भरे हुए कॉंगरेशी में मुझे तो बंगरा चौराए पर दो सो रुपया पर बाइक ले ले जिए पेटोल भरवा ले जिए चलिए अरे हमारी सभाओं में अब मुझेमंत्र जी के रैली में शेतर के लोग ही तो आ रहे हैं लेकिन आपके गुना के सांसत की सभाओं में लोग बाहर से लाने पड़ें आफर बोड तो शेतर के लोग डालते हैं बीजेपी एडी चोटी का जोर लगा रही शंकरपूर से आईवक ने पुलिस सदिक्षक कारेले पहुंचकर अपनी व्यता सुनाई सुकलाल ने आरोप लगाया है कि इसके भाई को शराब के जूटी केस में फसाया गया है जबकि यह ऐसा कुछ नहीं वहीं पुलिस सदिक्षक से इसके निश्पक से जांच करा आजाने का भी निवेदन किया है नीचे कलो आरोप लगाया है जांच की मांग को लेकर आम आदमी पार्टी के करकर देश्पक से जांच की मांग को लेकर आम आदमी पार्टी के करकरताओं ने महा महिम राजपर्टी के नाम ग्यापन दिया जांच की मांग के निर्मान के लिए शाकाहर को अपनाना चाहिए साथ ही किसे अपना गुरू बनाना है वो सोच समझ कर बनाए देखिए कल का कारकम था शाजापूर की धर्दी पर उसी परपेक्ष में यहां पर आना हुआ है यहां से मापस जाए गया है आजके परपेक्ष में जो एक साधू संद जो होते हैं अभी उन्होंने रूप बदल लिया है विवसाय का रूप धरन कर लिया है उसमें आपका क्या हुआ है देखे, साधू संसाधू कहते किसे हैं, जिसने अपने मन को साधा, गुरू वही है, जो इस अज्ञानता रूपी अंदकार को दूर करे, गुरू नानक शाम ने कहा कि गुरू शोई जो शब्द से नहीं, जो शबत के भेद को जानता हूँ, ऐसे गुरू की तलाश चलो, तो स अब से प्रातना है कि आप सभी लोग अपने मानों जीवन के उद्धेशियों को समझें, और एक अच्छे समाज के निर्माण के लिए आप लोग शाकाहार की तरफ बढ़ें, और शराब जैसे मादक पदार्थों का त्याक करें, बबबजी आज का लपन देख रहे हैं कि जगे जगा, कही ना कहीं कुछ एक बावा आई है, अभी कुछ पिंद्री पहले पकड़े हुए है, इस परातना है, यह जनता को तै करना है, यह जनता देखे, और हम तो यही प्रातना करेंगे कि ऐसे शब्द भेदी गुरू की तलास करो, जो शब्द या नाम के भेद को जानते हैं, आशाराम बापू और रामदेव बावाद के बारे में हम चिपड़ी नहीं कर सकते, जो जैसा करेगा, वो अपने करमों से खुदी गिरेगा, अच्छा क्या एक साधू को राजनीतिक होना चाहिए, देखे, साधू का जो काम है, वो साधू को करना चाहिए, रा बाशियों के आगरे पास इस बाट की सपाई की जा रही है, यह जो है, बाट नम्मा केंग्स का मेरे बाट का हिस्सा है, तो सबाई कराने के लिए हमारा पूरा अमला यहां आया हुआ है, हमारे बाट दुकान दार भाई, उस अगरे ताके, एक अभियान चला के यहां पे सबाई की जा, सुबहां आगरे तीया का सभी ने, उसके आदेश पर मैंने सारे हमारे दो दरोगाओं की ग्याई को बुला के और आपके सामने आप दिगरा है, जिस सबाई कर रहा है, हम जो चाहते हैं, पूरे सहर में सबाई कामगार अपने यूटी को मखूवी निभाए, जिस सुबहा के टाइम में जितना काम सबाई करें, जिस सेर हमारा है, तो मैं सबाई कामगारों से भी विसे सुरुक्त अपील करना चाहता हूँ, कि गुना अगर स्वच्च और सुन्दर रहेगा, तो उसमें हम भी स्वच्च और सुन्दर रहेंगे, हमारे सहर का भी नाम होगा, और यो बीमारियां लगती हैं लोगों सामने आई है, यहां मा समान सासकी उसी के दामाद ने बुरी तरह पिटाई कर दी, और घायल कर दिया, घायल के पती बावुलाल ने बताया कि दामाद आए दिन बेटी के साथ मार्क विट करता था, जिसकी रिपोर्ट जामने थाने में भी हमने दर्ज कर आई है, जिसके ब अब कर दो, आपका नाम? आपके वाद, यह यह जाएल है, यह कोन है आपकी? पत्नी है पत्नी है आपकी? किस ने मारा इनको? जबाए ने मारा इनको? कियो मारा इनको? इसको पोचा दिया तो क्यों पोचा दिया था तो दवन्य कर जा जाए उन्हें तुम भले जाओ जाओ तो पुलिस ने कोई मदद करी दी तो पुलिस में कोई मदद करी दी तो अभी क्या आपके घर पर वो कुछ खाम से आया था कि वहीं बहुत आपके जाए प्रदेश कार समीती सदस्से पूजा सौन्दिया ने अटल वियारी बाजपई के जन्म दिवस पर गाउं गाउं जाकर गरीब को कमल बाटकर मनाया इस मौके पर पूजा सोधिया के साथ का इस बीजेपी कारकरता मौजूद रहे मेरी वीटेश आप आ रही है कि अगरने अगरने इस बहुत आपके जाओ कि अजय आपके लिए संथ करिपाल जी महाराज अज जिल्य कल्यकर राजेर जयर्ञेर राजेन का साथ रच्सरम को कंभल मयास्च कर पहुंचकर क्रिपाल देद देदर में बते बर्चन के साथ संथ व्रेद्ग की स्था समिति की सदा से भी मौझूत रहे बहुत प्रसंद्नता की बात है कि महराज जी का त्मार राशाब ने कहा के महराज ब्रदास्रम् जाना चायते हैं तो एक किसी कारण से या आप हम इसको क्या कहें कहीं ना कहीं पूर जन्म के कर्मों का कुछ होगा कुछ बात हो सकती है जिसकी बज़े से हम लोग यहां है कहीं ना कहीं हमारे पुड़ने में कमी रहे हैं इसलिए हम लोग यहां पर हैं और आप सब का स्वबाद है कि महराज जी स्वे में हाप अगारे हैं आप सब को ना केवल आसीज देने वल्कि उन्हें सर्दियों में कंबल और अपनी तरफ से इस सद्धा राजी भी आप सब लो दो हमेसा रहते हैं यह हमारा पहुचया आते हम समाज कल्याव विवाद की तरफ से अम्लोग चलाते हैं इसको अनुदान देते हैं पुटिस अनुदार बिल्डिंग भी हमारी है बड़ी अच्छी तरह से पिछले समय से यां पर व्रता स्वाम का संचार होता है समय समय पर ब्रद्दों के साथ अपने सुखदुख बाठते हैं और यहां पर आती हैं लोग बाद हमने तो कल कलक्ताव आये थे तो हमने कहा आपके जिले में हमारे हैं आपके जिले में आये हैं जिलाधीस कहलाते हैं कलक्ताव जिलाधीस मारे हैं जिले का राजा तो किसी राजा के नखिल में जाए तो पर्मिशन बहुत जरूना है तो हमने वह हमारा फर्द है निभाना ही चाहिए तो हमारे तमीति की लोगों ने पहले जाके संपर की भी साधा और आज यहां जो यहां का कार्य देख रहे हैं है दो इस लिए भुष आप लोगों के प्रति अवागी दारी है है और कलेक्टर साफ का तो क्शी आपको पंदिया याद आ जाती है है कोई मंदिर जाय या ना जाए मस्जित जाय या ना जाय गिर्जा घर जाय या जाए और गुर्दवारे भी जाए या ना जाए करट सब बहुत बच्पन में याद होगी थी बहुत चोटे दिज़र को कंठस्ट होगी तो वह हम जब कोई उस तरह के भाव के लोग मिलते हैं जैसे की करेक्ट साथ हैं और आज यहां जिस सब योग है उस मालिक की ख्रपा है कि मानव सेवा का भाव अगर हमारे अंदर है मानवता अगर हमारे अंदर है और हम उस सेवा में सनलगना है तो बिना पूजा अर्चना के भी उसकी करफा हमारे साथ है उसमें कहा इबादत है इबादत माने है पूजा इबादत है किसी नाशाद का दिल चाथ कर देना कुछ है किसी बरबाद को आबाद कर देना और इबादत है किसी दर्दमन का दर्द बटा लेते हैं कि अधर देगी माताजी तोड़ा अधर कर दोड़ा आए कि अधर कंगा जोड़ तो कि अधर दो जो जब रहे कैसे वह थे जबन के लिए खके आरी है वाक्या है वो आओ अदर कर दो जोड़ आए मुह पीजाद आरी है सकते हैं आजाओ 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 इस लिए चलिए चले गए चले गेशे हाँ हाँ मिचा फू न वी ले जाँ आज आज आंगी आप इस ते इस तरह पिटा कॉट्समें न तिनाभी प्याहिए पर पालियल्म लीजेना नियूज में आज बस इतना ही कल ने खबरों के साथ हम फिर आजर होंगे तब तक के लिए नमस्कार लीजेना नियूज में आजर होंगे